दीसरी बात बाबा ने अमच्यों वच्य करने कोगा सम्मन्दों की समीपता सम्मन्दों की समीपता क्या है बाबा इसका प्रक्ष का पीज़ा हूँ जिस आत्मा का पीज के साथ कनेक्शन है उसका साथ प्रक्ष के साथ कनेक्शन आप ही हो जादा क्योंकि बीज के साथ connection हुआ और बीज का हम जो प्रह्मन है हम तहां पैठों आप पर प्रुक्ष में देखेंगे और अंप प्रह्मनों का स्वागों साह रहा है हम मूल में है न आप ने, देखा है सब ने देखा है काल परमक्षे की जिनें देखा है जिन नहीं देखा होगा यहां देखें नँ तो कल परमक्ष के छित्र में वीज शिव はい और ब्रह्मन जो मूल में बैटे जिसकी यादगार आज भी रुशे मुनी ज़र तफस्या करते हैं तो जआड के मूल में बैठ के करतें आख़ों कभ टैरी के नीचे बैठ के नहीं करेंगे ? वुरक्षे के नीचे होंगे पर मूल के पास बैठ के करेंगे तो क्योंकि हम प्रफ़मण उभ्मे मैं दपस्या करते हैं तब ही पूलता इनीक्शन तो बीज के साथ तो बिज थे पहुत बाहती है तो हमार भीन के सानीक्शन में तो के रहता है धारण सारे भृक्षटे साथ इस कनीक्शन है इसलिए अगर हमारे सर्व संबन्द हमने बाबा के साथ जोड़े हुए सर्व संबन्दों की रशना हमने बाबा से नहीं मिलिया है तो हमें सारा प्रिक्षब दिये लगे बाबा ये सर्व संबन्दों की सैग्रीन है बाबा के अंदर हर संबन्द का रश है आप ले के देखें, जिस समय हमें एक-एक संबंद का रस बाबा से लेना आता जाता है, उस एक-एक संबंद का रस लेने के बाद नश्टों होगा, सुर्थी लब्दा बना बड़ा सहच हो जाता है। तो जो संबंद तुमारे को ज्यादा अपनी तरफ केचने वाला होगे, तो संबंद पहले बाबा के साथ जोगा। तो उदर से तूट गया अपना इतर बाबा के साथ जुट जाएगा। बाबा के साथ संबंदर जुटना अर्थाती दे दारियों से हमारा संबंदर तूटना तो जितना जितना हमारा बाबा के साथ संबंदर जुटने जाते है उतने उतने दे दारियों से हमारा संबंदर तूटता जाता है